दोस्तों नमस्कार, आपकी सफलता ही मेरा मिशन है। GYANKOSH Education पर आपका अभिनंदन है। दोस्तों आप जानते हैं कि यहाँ से इस चैनल से जूनियर एडेड हिंदी का कंप्लीट कोर्स तैयार करवाया जा रहा है, जिसमें लेक्चर भी दिया जा रहा है और प्रैक्टिस सेट भी दिया जा रहा है, ठीक है ना। तो अगर आप इस चैनल से फ्री में पूरा का पूरा कोर्स प्राप्त करना चाहते हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दीजिए, ठीक है ना। दोस्तों इसके पहले आप पांच प्रैक्टिस सेट पढ़ चुके हैं, आपके सामने छठवां प्रैक्टिस सेट है। आपके विशेष मांग पर ही मैं प्रैक्टिस सेट लेकर के उपस्थित हुआ हूं, क्योंकि मैं लेक्चर पढ़ाने के बाद प्रैक्टिस सेट दे रहा हूं और मेरा प्रैक्टिस सेट लो लेवल से लेकर के हाई लेवल तक का प्रैक्टिस सेट है। आप इसके पहले राम काव्य पर आधारित पूरा का पूरा प्रैक्टिस सेट पढ़ चुके हैं, जो कि आप देखे होंगे कि हर एक जो प्रश्न है किसी न किसी परीक्षा में पूछा हुआ प्रश्न है। उसी तरह से इस प्रैक्टिस सेट के बाद आपको फिर पीडीएफ तैयार हो रहा है रीतिकाल से संबंधित सौ क्वेश्चन का एक ऐसा प्रैक्टिस सेट मैं तैयार कर रहा हूं जो किसी न किसी परीक्षा में पूछा गया सारा का सारा प्रश्न। उससे क्या होगा कि आपका पूरा का पूरा रीतिकाल कंप्लीट हो जाएगा। और रीतिकाल पर एक लेक्चर भी आपको मिलेगा, उसका रीतिकाल से संबंधित सौ क्वेश्चन का स्पेशल रीतिकाल का एक प्रैक्टिस सेट भी मिलेगा। तो आइए ज़्यादा समय न लेते हुए सीधे हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक पर। जूनियर हाई स्कूल प्रधानाध्यापक एवं सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा हिंदी प्रैक्टिस सेट छः, इसका अध्ययन हम लोग करेंगे। आइए पहला प्रश्न है, हामिद नामक पात्र प्रेमचंद के किस कहानी से संबंधित है? बताइए, ए बी सी डी कौन सही है? दोस्तों आप इस कहानी को पढ़े होंगे छोटे कक्षाओं में, छः में, ईदगाह कहानी में है, ठीक है ना। दूसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन मुक्तक काव्य के अंतर्गत नहीं शामिल किया जाता? ए बी सी डी चार आपके सामने विकल्प है, कौन सही है? तो दो का ए महाकाव्य, महाकाव्य जो मुक्तक काव्य के अंतर्गत नहीं आता। तीसरा देखिए, निम्नलिखित में से किसे अभिनय के क्षेत्र, अभिनय के भेद के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता? आंगिक, प्रक्रिया, वाचिक और आहारी। तो दोस्तों तीन का आपका हो जाएगा बी, क्या? प्रकरी, ठीक है। चौथा देखिए, निम्नलिखित में से किसे काव्य गुण के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता? तो आप जानते हैं काव्य गुण तीन होते हैं, तो एक चौथा जो है एक्स्ट्रा है, क्या एक्स्ट्रा है आप समझ सकते हैं, रसगुण, ये नहीं शामिल किया जाता है, ठीक है ना। आगे पांचवा देखिए, निम्नलिखित में से किसे जासूसी उपन्यास के रूप में जाना जाता है? किसे जाना जाता है? तो दोस्तों पांच का आपका हो जाएगा ए, गोपाल राम गहमरी जासूसी उपन्यासकार हैं, ठीक है ना।
वियोगी होगा पहला कवि, आह से उपजा होगा गान, उमड़ कर आंखों से चुपचाप, वही होगी कविता अनजान। इसकी अगली पंक्ति है। इस पंक्ति के रचयिता कौन है? सुमित्रानंदन पंत, महादेवी वर्मा, निराला और प्रसाद। फटाफट बताइए। तो छह का आपका हो जाएगा उत्तर ए, सुमित्रानंदन पंत। सात देखिए, सुदामा चरित तथा विचारमाला निबंध के रचनाकार कौन है? तो सात का आपका हो जाएगा डी, नरोत्तम दास। आठ देखिए, निम्नलिखित में से कौन रीतिकाल का कवि नहीं है? विद्यापति, आलम, वृंद और चंदन। तो आप जानते हैं विद्यापति जो है कि आदिकाल के हैं, इसलिए ये विद्यापति नहीं है रीतिकाल के। नौवां देखिए, दाहर अथवा सिंध पतन किसका नाटक है? तो नौ का आपका हो जाएगा ए, उदय शंकर भट्ट का नाटक है। दसवां देखिए, मिलिंद उपन उपनाम निम्नलिखित में से किसका है? तो दोस्तों दस का आपका हो जाएगा सी, जगन्नाथ प्रसाद का है, ठीक है ना। ग्यारह देखिए, डॉक्टर नगेंद्र आलोचक हैं, किस प्रकार का आलोचक हैं? सौष्ठववादी, रसवादी, प्रगतिवादी या मार्क्सवादी? तो दोस्तों ग्यारह का आपका हो जाएगा बी, रसवादी आलोचक हैं। बारह देखिए, निम्नलिखित में से रमेश चंद्र शाह की कौन सी रचना है? राफ, उकाव हुलार, फचैक और आंगवाल, इसमें से कौन सा ही है? तो बारह का आपका हो जाएगा बी, उकाव हुलार, जो कुमायूनी भाषा में ये लिखा गया इनकी एक रचना है, ठीक है ना। आइए, समीक्षा के क्षेत्र में हजारी प्रसाद द्विवेदी का आगमन कब हुआ? तो तेरह का आप विकल्प आपके सामने है, ए बी सी डी। तो तेरह का आपका हो जाएगा दोस्तों बी, क्या हो जाएगा? बी, उन्नीस सौ तीस। चौदह देखिए, काव्य में अभिव्यंजनावाद कृति के लेखक कौन हैं? तो चौदह का आपका हो जाएगा दोस्तों, चौदह का हो जाएगा आपका डी, रामचंद्र शुक्ल, ठीक है ना। आइए पंद्रह देखिए, पंद्रहवां क्वेश्चन, जिंदगी मुस्कराई के रचनाकार कौन है आपको बताना है। तो पंद्रह का आपका हो जाएगा सी, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर। सोलह देखिए, खेट कौतुकम किसकी रचना है? तो सोलह का आपका हो जाएगा ए, रहीम का। सत्रह देखिए, रामचंद्रिका का रचना समय है, तो सत्रह का आपका हो जाएगा बी, सोलह सौ एक, ठीक है। अठारह देखिए, भूत के पांव पीछे किसकी व्यंग रचना है? तो अठारह का आपका हो जाएगा बी, हरिशंकर परसाई, ठीक है। उन्नीस देखिए, तुलसीदास चंदन घिसे के लेखक कौन हैं? तो उन्नीस का आपका हो जाएगा बी, हरिशंकर परसाई। बीस, चीड़ों पर चांदनी किस विधा की रचना है? तो आगे विकल्प देखने की कोई जरूरत नहीं है, बीस का आपका है बी, यात्रा वृत्तांत।
दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। 21 अकाल पुरुष गांधी शीर्षक से महात्मा गांधी के जीवन के माध्यम से नए धर्म की अवधारणा को किस साहित्यकार ने साकार किया है? तो आपका हो जाएगा 21 का डी, जैनेन्द्र कुमार। 22 हिंदी का प्रथम ऐतिहासिक उपन्यास, ठीक है ना, 22 का आपका हो जाएगा सी, हृदय हारिणी। 22 का क्या हो जाएगा? सी, हृदय हारिणी, जो हिंदी का प्रथम ऐतिहासिक उपन्यास है, ठीक है ना। 23 देखिए, 23 क्या है? देवकीनंदन खत्री जी के उपन्यास चंद्रकांता को हिंदी का प्रथम उपन्यास किसे माना है? बहुत अच्छा प्रश्न है। तो 23 का आपका हो जाएगा डी, सॉरी 23 का ये डी आपका हो जाएगा श्री, डॉक्टर श्री कृष्ण लाल, ठीक है ना। 24 देखिए, चतुरी चमार उपन्यास है, किसका उपन्यास है आपको ये बताना है। तो 24 का आपका हो जाएगा बी, निराला का। 25 देखिए, निम्नलिखित में से भीष्म साहनी द्वारा रचित उपन्यास है मयादास की माड़ी, सती मैया का चौरा, देहाती दुनिया और धरती न धन अपना। तो दोस्तों 25 का आपका हो जाएगा ए, मयादास की माड़ी, ठीक है। 26 देखिए, दुलाई वाली किस विधा की रचना है? 26, तो 26 का आपका हो जाएगा, ये कहानी है, आप अच्छी तरह से जानते हैं, इसमें कहीं कोई डाउट है ही नहीं। 27 देखिए, दुर्गा प्रसाद की गुंडा कहानी में इतिहास के किस युग का चित्रण है? तो आपका हो जाएगा ए बी सी डी, चार आपके सामने है। 27 का आपका हो जाएगा डी, ईस्ट इंडिया कंपनी के समय का चित्रण किया गया है। 28 देखिए, हिंदी में समस्या नाटकों के प्रवर्तन का श्रेय किसे जाता है? तो 28 का आपका हो जाएगा ए, लक्ष्मी नारायण मिश्र। 29 देखिए, पृथ्वीराज की आंखें एकांकी संग्रह रचनाकार कौन है? तो 29 का आपका हो जाएगा ए बी सी डी आपके सामने है, 29 का आपका हो जाएगा बी, रामकुमार वर्मा। 30 देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा नाटक मोहन राकेश का नहीं है? पूछ रहा है कौन सा नाटक मोहन राकेश का नहीं है। तो लहरों के राजहंस, आषाढ़ के एक दिन, तांबे के कीड़े, आधे अधूरे। तो सही विकल्प क्या आपका हो जाएगा? सी, तांबे के कीड़े, ये नहीं है, ठीक है। कोक शास्त्र किसकी रचना है? 31 का आपका हो जाएगा ए बी सी डी आपके सामने दे रखा है, ए का है घना घनानंद का। 32 आइए, इनमें से आ, किस कवि की प्रेमिका का नाम सुजान था? तो दोस्तों बत्तीस का आपका हो जाएगा सी, घनानंद की प्रेमिका का नाम सुजान था, ठीक है ना। आइए तैंतीस देखते हैं, घनानंद रीतिकाल के किस धारा के कवि हैं? रीतिकाल के किस धारा के कवि हैं आपको ये बताना है। तो तैंतीस का आपका हो जाएगा बी, रीतिमुक्त। चौंतीस देखिए, इनमें से <clears throat> चौंतीस पद्माकर द्वारा रचित अलंकार ग्रंथ कौन सा है? तो चौंतीस का आपका हो जाएगा चौंतीस का डी, पद्माभरण। पैंतीस देखिए, मीराबाई की रचना नहीं है, क्या क्या नहीं है देखिए। पैंतीस प्रेम वाटिका, रुक्मिणी मंगल, नरसी मेहता की हुंडी, नरसी जी का मायरा। तो देखिए दोस्तों ये पैंतीस का ए नहीं है, बाकी ये तीनों है नीचे का। छत्तीस देखिए, सूरदास किस रस का कोना कोना झांक आए थे? तो किसका झांक आए थे? छत्तीस का डी, वात्सल्य रस का, ठीक है। सैंतीस, गलता में रामानंद संप्रदाय की गद्दी को किसने स्थापित किया था? इसके पहले आप पढ़ चुके होंगे, प्रैक्टिस सेट में शायद पढ़े हैं, हमको याद पड़ रहा है। ये कृष्णदास पहारी का है। अड़तीस, सिद्ध कवियों द्वारा प्रयुक्त भाषा को कहा जाता है। सिद्ध कवियों द्वारा प्रयुक्त भाषा क्या कहा जाता है? ए बी सी डी आपके सामने दे रहा है, तो सही विकल्प आपका हो जाएगा संध्या भाषा, आप अच्छी तरह जानते हैं। उनतालीस, बारह वर्ष ले कुकुर जिए और तेरह ले जिए सियार, वरिष्ठ अठारह छत्री जिए, आगे जीवन के धिक्कार, किस विधा की रचना है? तो उनतालीस का आपका हो जाएगा डी, आल्हा। ये आल्हा विधा की ये रचना है, ठीक है ना। चालीस देखिए, वीरगाथा कालीन रासो काव्य में निम्नलिखित में से किस विषय का वर्णन नहीं है? तो दोस्तों चालीस का आपका हो जाएगा सी, इसमें कृष्ण लीला का प्रतिपादन नहीं किया गया है, ठीक है दोस्तों। इकतालीस देखा जाए, बघेली हिंदी के किस उपभाषा वर्ग की बोली है? बघेली हिंदी इकतालीस, तो ज़्यादा विकल्प देखने की जरूरत नहीं है, बघेली आप जानते हैं पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है, ठीक है ना। आइए बयालीस देख लिया जाए। बयालीस, संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी, यह संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो दोस्तों बयालीस का आपका हो जाएगा ए, संविधान के तीन सौ अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस में, ठीक है ना। आइए हम लोग तैंतालीस देखते हैं, लिपि की आवश्यकता होती है, किस लिए लिपि की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों ए बी सी डी आपके सामने विकल्प दिया हुआ है, आ, आपका हो जाएगा तैंतालीस का बी, भाषा को लिखने में, ठीक है ना। आइए चौवालीस देखते हैं, मगही किस राज्य की बोली है? आपको बढ़िया जानते हैं मगही किस राज्य की बोली है। चौवालीस का आपका हो जाएगा डी, कहाँ का? बिहार का। पैंतालीस देखिए, पैंतालीस, पूर्वी हिंदी क्षेत्र में कौन सी बोली नहीं बोली जाती है? 45, तो 45 का आपका हो जाएगा सी, जयपुरी नहीं बोली जाती है। 45 का सी, जयपुरी पूर्वी हिंदी क्षेत्र की बोली नहीं है, ठीक है ना। 46 देखिए, मलिक मोहम्मद जायसी ने किस भाषा का सरल और साधारण रूप अपनाया था? 46 का आपका हो जाएगा, विकल्प देखने की कोई जरूरत नहीं है। इनकी भाषा का नाम अवधी था और अवधी को सरल और सहज रूप में इसको अपनाए थे। इसमें संस्कृतनिष्ठ शब्दों का प्रयोग तुलसीदास जी जैसा नहीं किए थे। कन्नौजी हिंदी की किस उपभाषा की एक बोली है? कन्नौजी हिंदी किस हिंदी की किस उपभाषा की एक बोली है? तो सैंतालीस का आपका हो जाएगा बी, पश्चिमी हिंदी। 48, ग्वालियर की बोली है, ग्वालियर की बोली है, कौन सी बोली है दोस्तों? सही से बताइए कौन सी बोली है? बुंदेली। 49 देखिए, हिंदी की मूल उत्पत्ति किससे मानी जाती है? 49 का आपका हो जाएगा डी, शौरसेनी अपभ्रंश से मानी जाती है। पचास, पचास का आंसर आपका हो जाएगा। प्रश्न है बांगरू किस भाषा वर्ग की बोली है? तो दोस्तों 50 का आपका हो जाएगा ए, पश्चिमी हिंदी। दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएंगे, क्योंकि यह 100 प्रश्नों का श्रृंखला है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन पूरा वीडियो जरूर देखिए क्योंकि बहुत ही शानदार ये प्रैक्टिस सेट है, ठीक है। और अगर आपको हमारे चैनल से बहुत सारे लेक्चर्स को प्राप्त करना चाहते हैं, बहुत सारे लेक्चर का वीडियो देखना चाहते हैं, तो मेरे इस प्लेलिस्ट में 3 प्लेलिस्ट जो है कि आपके जूनियर एडेड से है। आप तीनों प्रैक्टिस सेट को और प्रैक्टिस सेट भी है एक और दो और लेक्चर का है, उसको देख लीजिए। और आप अगर थोड़ा सा उच्च लेवल की तैयारी करना चाहते हैं, जैसा कि आप लोगों में कई लोग कह रहे हैं सर थोड़ा सा और लेवल बढ़ाइए, ठीक है ना, तो लेवल बढ़ाने के लिए टीजीटी पीजीटी का प्रैक्टिस सेट, वो प्रैक्टिस सेट नहीं, वो आप क्या कहते हैं प्लेलिस्ट देख लीजिए, और जीआईसी लेक्चरर का प्लेलिस्ट देख लीजिए, उसमें बहुत सारा वीडियो पड़ा हुआ है जो आपके लायक लग रहा है कि हाँ ये हमारी परीक्षा में आ सकता है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। आइए हम लोग 51 नंबर के क्वेश्चन देख लेते हैं। हाड़ौती बोली है कहाँ की है? हाड़ौती बोली, तो 51 का आपका हो जाएगा बी, पूर्वी राजस्थान की बोली है ये, ठीक है। आइए 52 देखिए, मगही किस उपभाषा की बोली है? 52 मगही, तो मगही है दोस्तों आपका डी, बिहारी की, ठीक है ना। आइए 53 देख लिया जाए। 53 नंबर का क्वेश्चन, अंतर्वेदी का संबंध है किससे है? तो चलिए विकल्प देखने की कोई जरूरत नहीं है, अंतर्वेदी का संबंध सीधे आप देख लीजिए, जान लीजिए ब्रजभाषा से है, ठीक है ना। 54 देख लिया जाए, 54 मधुशाला का प्रकाशन वर्ष क्या है? मधुशाला का प्रकाशन वर्ष, तो 54 का आपका हो जाएगा ए, 1935।
छत्तीस फिर पचपन देखिए, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य है। तो दोस्तों आपका हो जाएगा बी, प्रिय प्रवास। आइए छप्पन देख लिया जाए, निम्नलिखित में से कौन सी रचना जीवनी नहीं है? तो छप्पन का आपका हो जाएगा सी, मेरी पत्नी और भेड़िया, ये जीवनी नहीं है। ठीक है। संतावन, तुलसीदास ने रामचरितमानस के किस कांड में कलयुग का वर्णन किया है? तो दोस्तों संतावन का आपका हो जाएगा डी, उत्तरकांड में इसका वर्णन मिलता है। अंठावन, निम्नलिखित में से वर्तनी के दृष्टि से अशुद्ध शब्द का चयन कीजिए। अंठावन का आपका हो जाएगा बी, यानी, ठीक है ना, यहाँ क्या होना चाहिए, यानी, बड़ी का मात्रा। उनसठ देखिए, निम्नलिखित में किस वाक्य के अंतर में अकर्मक क्रिया है? तो उनसठ का आपका ए बी सी डी आपके सामने दिया हुआ, आप जानते हैं जिसमें कर्म नहीं होता वही क्या है, अकर्मक है। तो पानी बरस रहा है, इसमें कर्म नहीं है। ठीक है, आगे बढ़िए। साठ, प्रधानमंत्री के भाषण की श्रुति लिपि उसने उसी समय ले ली। तो श्रुत लिपि सही शब्द नहीं है, श्रुत माने श्रुत लिपि है ये, ध्यान दीजिएगा। आइए इकसठ देख लेते हैं, जातिवाचक संज्ञा नहीं है। तो देखिए चारों विकल्प आपके सामने, क्या जातिवाचक संज्ञा नहीं है? तो दोस्तों इकसठ का आपका हो जाएगा ए, शैशव, ठीक है ना, ये जातिवाचक संज्ञा नहीं है। आइए बासठ देख लिया जाए, लक्ष्य भ्रष्ट में समास है, क्या है? तो बासठ का आपका हो जाएगा बी, अपादान तत्पुरुष। लक्ष्य से भ्रष्ट होना माने लक्ष्य से हम अलग हो रहे हैं इसलिए अपादान हो रहा है। ठीक है, आइए तिरसठ देख लिया जाए, निम्न में विशेषण शब्द है, तिरसठ का आपका हो जाएगा ए बी सी डी आपके सामने है, तिरसठ का आपका हो जाएगा बी, उचित। चौसठ देखिए, तुलसी कृत में कौन सा समास है? चौसठ का आपका हो जाएगा डी, तत्पुरुष समास है। ठीक है, पैंसठ, पैंसठ देखिए, यथोचित का सही संधि विच्छेद है, यथोचित का सही संधि विच्छेद क्या है? तो पैंसठ का आपका हो जाएगा सी, यथाधन उचित। आइए छाछठ हम लोग देख लेते हैं, महर्षि का सही संधि विच्छेद है, महर्षि का, तो छाछठ का आपका हो जाएगा सी।
सड़सठ, अनुलोम शब्द का विलोम है, अनुलोम शब्द का विलोम है। तो दोस्तों सड़सठ का आपका हो जाएगा बी प्रतिलोम। क्या है? बी क्या है? प्रतिलोम, ये होगा। अड़सठ, जेते तुम तारे तेते नभ में तारे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ जो नभ में जो तारे हैं, यहाँ भी तारे और यहाँ भी तारे, दोनों तारे का अर्थ अलग अलग है। एक तारना का मतलब मोक्ष प्रदान कर देना, ठीक है ना। दूसरा तारे का मतलब यह है कि नभ के जो तारे हैं, ये भ है, नभ के जो तारे हैं वह क्या है, नक्षत्र के रूप में है। तो एक तारे माने तारना, दूसरे तारे, दूसरा तारा माने नक्षत्र, इसलिए कौन सा अलंकार हो जाएगा? यमक। क्लियर है? आगे देखिए, इस पुस्तक को देखो, यह कितनी उपयोगी है, वाक्य में सर्वनाम का प्रकार बताइए। ये उनहत्तर है, फटाफट बताइए। उनहत्तर का बी निश्चयवाचक। सत्तर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द आंख का पर्यायवाची नहीं है? तो सत्तर का आपका हो जाएगा आंख का पर्यायवाची नहीं है पूछ रहा है ना, ये तीनों आंख का पर्यायवाची तो ऊपर का है ही, ये डी केवल नहीं है, दृगम्बु है। और आप बताएंगे कमेंट करके कि दृगम्बु किसका पर्यायवाची है या दिगंब का पर्यायवाची क्या है, इसको आप बताएंगे। इकहत्तर देखिए, कारवां किस का एकांकी संग्रह है? इकहत्तर, इकहत्तर का आपका हो जाएगा ए बी सी और डी, यही डी आपका उत्तर हो जाएगा भुवनेश्वर। बहत्तर देखिए, कौन सा शब्द आंख का पर्यायवाची नहीं है, ये पूछ रहा है। ए बी सी डी आपके सामने है, कौन सा पर्यायवाची आंख का, कौन सा शब्द आंख का पर्यायवाची नहीं है? तो बहत्तर का आपका है डी, अतुल जो है कि आंख का पर्यायवाची नहीं है। क्लियर हुआ? चलिए बहत्तर, ई कारण संज्ञा को बहुवचन बनाते समय किया क्या किया जाता है? तो दोस्तों तिहत्तर का सीधा उत्तर पर आ जाइए सी, ई को ह्रस्व करके अंतिम स्वर के बाद या लगा देते हैं। ठीक है, आइए चौहत्तर देख लिया जाए। चौहत्तर, निर्गुण शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो निर उपसर्ग है, ठीक है ना। पचहत्तर देखिए, आ, हम जो कुछ देख रहे हैं सुंदर और, और सत्य नहीं है, यह दृश्य जगत भाषित है, बिना शिव कर्म शिवत्व नहीं है। उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा छंद है? तो छंद पूछ रहा है, तो पचहत्तर का आपका हो जाएगा ए। चौदह चौदह मात्राओं की यति से अट्ठाईस मात्राओं का मतलब ये निर्माण होता है, अट्ठाईस मात्राओं वाला छंद होता है, ठीक है ना। तो आइए पचहत्तर हो गया। अब हम लोग देखते हैं अगला छिहत्तर, कक्ष का अर्थ है, क्या क्या दो अर्थ दे रखा है, तो छिहत्तर का आपका हो जाएगा डी, कमरा और कांख। सतहत्तर देखिए, दोहा कोश के प्रथम चरण में कितनी मात्राएं होती हैं, तो आप जानते हैं पहले और तीसरे चरण में कितनी कितनी मात्राएं होती हैं, तेरह तेरह। तो ये आपका उत्तर हो जाएगा सतहत्तर का सी, तेरह। अठहत्तर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा भाववाचक उदाहरण है, अठहत्तर का आपका हो जाएगा डी, धूप में चला नहीं जाता। ठीक है, आइए उन्यासी देख लेते हैं। नेता का स्त्रीलिंग दिए गए विकल्पों में से कौन सा है, तो नेता की स्त्रीलिंग है नेत्री। अस्सी, संचारी भाव की संख्या कुल कितनी है, तो दोस्तों संचारी भाव की संख्या आपकी है तैंतीस, यानी कि सी। दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है आप हमें कमेंट करके अवश्य बताएं, और आपको किस तरह का वीडियो चाहिए आप भी यह भी बात बता सकते हैं, क्योंकि आपके सुझाव पर मैं वीडियो बनाता हूं, आप ही महत्वपूर्ण है हमारे लिए। वीडियो कैसा लग रहा है अवश्य बताएं, लाइक शेयर कर दें, और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब भी कर लें। आइए इक्यासी देख लिया जाए। सलमा घर जाती है वाक्य है, किस तरह का वाक्य है, तो इक्यासी के सरल वाक्य है। बयासी देखिए, वह काम नहीं करता वाक्य में अव्यय पद है, अव्यय आपको पूछ रहा है, तो बयासी का आपका हो जाएगा ये सी, यहाँ नहीं जो है कि अव्यय के रूप में काम कर रहा है, नहीं शब्द जो है कि अव्यय के रूप में काम कर रहा है। आइए तिरासी देखते हैं, निम्नलिखित विकल्पों में से तद्भव शब्द है, तो तिरासी का आपका हो जाएगा ए, अगम। ठीक है ना। चौरासी देखिए, इनमें से खाली स्थान है कृदंत है, अब इसमें से कोई भरना है, तो दोस्तों ये चौरासी का आपका हो जाएगा बी, लड़ाई, लड़ना क्रिया है, इस क्रिया से वो बना हुआ है, तो इसलिए जो है कि लड़ाई जो है कि कृदंत है। चलिए, वह खा रहा था, मैं खा रहा था, कौन सा काल है, कौन सा काल है, पचासी का आपका हो जाएगा बी, अपूर्ण भूतकाल है, क्योंकि अभी वो कंटिन्यू हो रहा है, चल रहा है, अभी समाप्त नहीं हुआ काम। छियासी देखिए, इनमें से कौन सा शब्द कनक का समानार्थी नहीं है, पूछ रहा है कौन शब्द कनक का समानार्थी नहीं है, तो छियासी का आपका हो जाएगा बी, केवल मक्का भर नहीं है, बाकी तीनों है। सतासी, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सारंग का अर्थ है, पपीहा, शहद, कामदेव और राजहंस। तो दोस्तों सतासी का सही विकल्प आपका हो जाएगा बी, शहद। ठीक है, आइए अठासी देखिए, ओछे की प्रीत भालू की भीत का भाव है, तो अठासी का आपका हो जाएगा सी, भालू, बालू की दीवार की भांति ओछे लोग का प्रेम अस्थायी होता है, तो ये आपका हो जाएगा। ठीक है, आइए नवासी देख लेते हैं। तेरी बरछी ने बर छीने खलके, इसमें बरछी वर ऐसे कुछ वर छी वर छी ऐसे है ना, तो इसलिए क्या हो रहा है, कंफर्म आप हो गए होंगे, बिल्कुल सही आप जान रहे हैं, यमक अलंकार। नब्बे देखिए, अनुकरण में उपसर्ग है, अनुकरण में उपसर्ग है, क्या है देखिए, अ अन करण अ और अनु, तो क्या है सही विकल्प आपका यही है अनु, डी। इक्यानवे, च वर्ग ध्वनियाँ किस वर्ग में आती हैं? इक्यानवे का आपका हो जाएगा सी, तालव्य वर्ण है, इसमें आएंगे तालव्य वर्ग में। फिर बानवे, ई ई च ज झ ञ झ ञ आदि का उच्चारण किस किससे होता है? तो बानवे का आपका हो जाएगा आ, सी, तालव्य से। किससे होता है? तालव्य से, माने तालु से होता है। ठीक है, आइए अब इसका से विकल्प है, आ, विकल्प कर रहे हैं गद्यांश, गद्यांश का पढ़ लीजिएगा, पढ़ने के बाद इसके नीचे प्रश्न दिया हुआ है, इन प्रश्नों का उत्तर जान लीजिए। तिरानवे, आज का मानव अपने व्यक्तित्व और अस्तित्व के प्रति इसलिए शंकालु हो गया है क्योंकि, तो तिरानवे का आपका हो जाएगा सी, तिरानवे का क्या हो जाएगा सी। सी क्या कह रहा है, वह विज्ञान की विध्वंसक शक्तियों से भयभीत है। ठीक है ना। चौरानवे देखिए, हमारा विज्ञानाधारित शिक्षा की वास्तविक पूर्ण then है, हमारी विज्ञानाधारित शिक्षा की सर्वाधिक महत्वपूर्ण then है, क्या है? तो चौरानवे का आपका हो जाएगा ए, जीवन का अपरिसीम भौतिक विकास। पंचानवे, मानव जीवन को भस्मासुर बनाने से कैसे रोक सकता है? तो आपका हो जाएगा पंचानवे का बी, क्या हो जाएगा बी, नैतिक आत्मिक मूल्यों को विकसित करके। छियानवे, आधुनिक मानव विकास को सर्वांगीण नहीं कहा जा सकता, आधुनिक मानव विकास को सर्वांगीण नहीं कहा जा सकता क्योंकि, तो छियानवे का आपका हो जाएगा सी, क्या हो जाएगा सी, साहित्य धर्म कला आदि मानव चेतन से निर्वासित है। ठीक है ना। तो आइए आपका अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। संतानवे, संतानवे है अणु विस्फोट को मानवतावाद की घोर मर्यादा देना तभी संभव है जब व्यक्ति की, तो संतानवे का आपका हो जाएगा ए।
संतानवे का क्या हो जाएगा? ए। क्षुद्रता को राष्ट्र की क्षुद्रता को राष्ट्र की क्षुद्रता न बनने दिया जाए, ये सही है। अंठानवे, अच्छे बच अच्छे नहीं, बच्चे बस से पाठशाला जाते हैं। अंठानवे, बच्चे बस से बस से पाठशाला जाते हैं, तो अंठानवे का आपका हो जाएगा डी, ये करणकारक का, से के द्वारा, बस के द्वारा जाते हैं। निन्यानवे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तत्सम शब्द है? तो निन्यानवे का आपका हो जाएगा ए, आलस्य। और आज के प्रैक्टिस सेट का अंतिम प्रश्न सौवां, निम्नलिखित विकल्पों में से तत्सम शब्द है, तो सौ का आपका हो जाएगा डी, पाद। इस तरह से दोस्तों आपका सौ प्रश्न का प्रैक्टिस सेट ये कंप्लीट हुआ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और शेयर सभी लोग करते रहिए। और इस चैनल से कंप्लीट कोर्स फ्री में प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे साथ बने रहिए, बेल आइकन को पुश कर दीजिए, क्योंकि जब भी आपको वीडियो अपलोड किया जाएगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।